नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में एकू नियोज 6 5G वर्सिस शाउमी 11 Lite NE 5G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की, दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, नियोज 6 5G में 6.42 इंच जबकी एने 5G में 6.32 इंच की लेंथ मिलती है जोकी नियोज 6 5G से कम है विट की बात करें तो, नियोज 6 5G में 3 इंच जबकी एने 5G में 2.98 इंच की विट मिलती है जोकी सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो, नियोज 6 5G में 0.33 इंच जबकी एने 5G में 0.27 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं weight की तो Neo 6 5G में 190 grams जबकि any 5G में 158 grams का weight देखने को मिलता है तो चलिए अब हम display को compare करते हैं display type की बात करें तो दोनों phone में same ही AMOLED की display मिलती है aspect ratio दोनों phone में same ही 20 ratio 9 मिलता है display size की बात करें तो Neo 6 5G में 6.62 inches जबकि any 5G में 6.55 inches मिलती है display resolution दोनों phone में same ही 1080 by 2400 मिलता है screen to body ratio Neo 6 5G में 85.3 प्रतिशत जबकि any 5G में 85.25 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI density की तो Neo 6 5G में 398 प्रतिश जबकि any 5G में 402 प्रतिश प्रतिश मिलती है अब देखते हैं display के अन्य features यानि विशेशता है की जोकी mobile phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा features camera की दोस्तों सबसे पहले बात करें man camera की तो Neo 6 5G में 3 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में macro camera देखने को मिलता है और any 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 camera देखने को मिलता है जिसमें की wide angle primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में telephoto macro camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो नियो 6 5G में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और एनी 5G की बात करें तो उसमें 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो Neo 6 5G में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 3 different features मिलते है और any 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 4 different features मिलते है अई अब बात करते है hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो Neo 6 5G में Adreno 650 जबकी any 5G में Adreno 642L मिलता है चिप सेट की बात करें तो Neo 6 5G में Qualcomm Snapdragon 870 और any 5G में Qualcomm Snapdragon 778G मिलता है बात करें RAM की तो Neo 6 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 8GB 12GB की RAM मिलती है जबकी any 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 6GB 8GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Neo 6 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB, 256GB की storage मिलती है जबकि Any 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB, 128GB storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करे तो, Neo6 5G में नहीं है जबकि Any 5G में up to 1TB है Operating System की बात करे तो, Neo6 5G में Android V12 जबकि Any 5G में Android V11 देखने को मिलती है Battery, Neo6 5G में 4700mAh जबकि Any 5G में 4250mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है Colors की बात करे तो, Neo6 5G में 2 colors जबकि Any 5G में 4 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करे price की तो, Neo6 5G में 2 variant देखने को मिलते है जो की 8GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 29,490 रूपीज 12GB RAM 256GB स्टोरेज के साथ 29,999 रूपीज में मिल जाता है दोस्तों अब बात करते है प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Echo Neo6 5G में 6 फायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करे Xiaomi 11 Lite Any 5G की तो उसमें 6 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फों सेम ही है Main Camera में दोनों फों सेम ही है Front Selfie Camera में दोनों फों सेम ही है Performance में New 6 5G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Vivo X60 है दुसरा Xiaomi Mi 11X Pro 5G है तीसरा Google Pixel 6 5G है और last competitor phone की बात करें तो उसमें EQZ 5 5G है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना